अस्सलाम वालेकुम। आज हम मैं आपको बताने जा रही हूँ hyderabadi mutton kebab की रेसिपी। ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही जूसी बनते हैं और बहुत ही मजे के बनते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हमारा hyderabadi mutton kebab. देखिए यहाँ पे मैंने आधा किलो हाथ का कीमा ले लिया है। इस तरीके से मोटा मोटा कीमा लिया, इसे अच्छे से वॉश करके इसका पानी ड्रेन कर दिया है। अभी एक कढ़ाई में हम वन टेबल स्पून जो है ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को हमें अच्छे से गर्म होने देना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे तीन से चार हरी इलायची। जो छोटी इलायची होती है वो छोटी, उसका जो हमें है मुंह खोल लेना है ताकि जो उसका फ्लेवर है वो कीमे में आ जाए। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो लौंग। हमें इतना कुक करना है जो हमारा ये है लौंग और इलायची वो तड़क जाए। फिर हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। प्याज हम इसमें ऐड करेंगे एक चॉप की हुई, इस तरह क्यूब्स में मैंने चॉप किया है। प्याज को दो से तीन मिनट के लिए चलाते हुए हमें कुक करना है। हमें प्याज को लाल नहीं करना है, ब्राउन नहीं करना है। इस तरीके से चलाते हुए दो मिनट के लिए कुक करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे अदरक, लहसुन, हरी मिर्ची को जो चॉप कर लिया है मैंने चॉपर में, ये थ्री टेबल स्पून के करीब है। इस तरीके से मोटा मोटा चॉप करिएगा और फिर ऐड करिएगा। अब हम इसे कुक कर लेंगे इतना कि लहसुन अदरक जो है हमारा अच्छे से प्याज के साथ पक जाए और उसका फ्लेवर अच्छे से आ जाए। बीच बीच में हमें चलाते रहना है, हमें जलने नहीं देना है इसे। इस तरीके से चलाते चलाते हमें कुक करना है। अदरक लहसुन हम, हरी मिर्ची हमारी कुक हो जाए, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे कीमा। देखिए ये हमारा कुक हो गया अच्छे से। अब हम इसमें ऐड करते हैं कीमा। आप मेरे इंस्टा आईडी को फॉलो कीजिए और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक टेस्ट के हिसाब से ऐड करिएगा। अब हमें कीमे को इतना कुक करना है। यहाँ पे पहले हमारा जो कीमा है वो पानी रिलीज करेगा, उसके बाद हमें इसे ढक के पकाते रहना ताकि हमारा कीमा जो है वो अच्छे से गल जाए। क्योंकि हमें इसे मिक्सी में ग्राइंड करना है, इसलिए मैंने इसमें मोटा मोटा कीमा लिया है। मशीन का मत लीजिएगा, नहीं तो हमारा कीमा एकदम बारीक हो जाएगा। उस तरीके से हमें नहीं चाहिए, हमें हाथ का कीमा इस तरीके से चाहिए। अब हम इसे क्या करेंगे, ढक्कन ढक के देखिए पानी रिलीज हो चुका है। ढक्कन ढक के दस से पंद्रह मिनट के लिए कुक होने देंगे। हो गया है दस से पंद्रह मिनट। अब इसे खोल के देखते हैं हम, अभी भी पानी इसमें बाकी है, थोड़ा हम इसे चला लेते हैं और फिर से इसे ढक के पकने देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। कीमा हमारा अच्छे से जब तक गल ना जाए। देखिए पंद्रह मिनट हो चुके हैं, अभी भी पानी इसमें थोड़ा हो, रह गया है, लेकिन कीमा हमारा गल गया है। गैस की फ्लेम को मैंने अब कर दिया है हाई। अब इसे पानी को जो हमें ड्राई, ड्राई कर देना है। पानी हमारा जो ड्राई हो जाएगा, फिर उसके बाद हमें इसे ठंडा कर देना है। उसके बाद इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लेना है। देखिए हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं जब तक मैं आपको दिखाती हूँ। वन टेबल मैंने स्पून लिया है यहाँ पे चने की, देखिए भुजी हुई चने की दाल।
इसे मैं पीस लेती हूँ। देखिए, मिक्सी में मैंने पहले चने की दाल को पीस लिया है, उसके बाद मैंने ये जो कीमा है उसे भी पीस लिया है। अब मैं आपको स्पाइसेस दिखाती हूँ। देखिए, हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है मिर्ची पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, वन टीस्पून मैंने लिया है कोरिएंडर मतलब धनिया पाउडर, वन टीस्पून मैंने लिया गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून मैंने लिया जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने लिया ब्लैक पेपर पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे लिया कसूरी मेथी, इसे थोड़ा सा मैंने अवन में एक मिनट के लिए रोस्ट कर दिया है। आप तवे पे भी कर सकते हैं। इस तरीके से हाथ का यूज़ करके इसे मैश करके फिर ऐड करना है। और यहाँ पे मैं इसमें ऐड करूँगी एक चीज़ क्यूब, इससे बहुत ही फ्लेवरफुल बनता है। आप चाहे तो वन टेबल स्पून जो है इसमें बटर भी ऐड कर सकते हैं। जिस तरीके से मैं आपको क्वांटिटी बता रही हूँ और जिस तरीके से आपको चीजें बता रही हूँ उस तरीके से बनाइएगा तो बहुत मजे के बनेंगे आपके कबाब। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हरा धनिया कोरिएंडर, फ्रेश कोरिएंडर मैं आपके सामने देखिए इसमें ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक शिमला मिर्ची को। देखिए मैंने चॉपर में अच्छे से चॉप करके इसका पानी जो है एकदम से ड्राई कर दिया था, निकाल ड्रेन कर दिया था। अब ये शिमला मिर्ची को भी मैं ऐड करके अब इसे अच्छे से मिक्स कर लूंगी हाथों का यूज करके। जिस तरह हम आटे को गूंथते हैं उस तरीके से हमें कीमे को गूंद लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है सारी चीजें। अब देखिए जो चन, जो चने की दाल भुनी हुई चने की दाल मैंने पीसी थी उसे मैं ऐड कर रही हूँ। थोड़ा थोड़ा करके हमें ऐड करना है। अगर हमारी बाइंडिंग अच्छे से हो गई है तो हमें एकदम ज्यादा भी नहीं ऐड करना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा नींबू। देखिए आधा किलो का मैं हिसाब बता रही हूँ आपको, आपकी क्वांटिटी कम ज्यादा है तो चीजों की भी क्वांटिटी आप कम ज्यादा कर लीजिएगा। देखिए हमारा कीमा एकदम रेडी हो गया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि कबाब का शेप, मैं इसमें ओवल शेप का मतलब अंडे के शेप का बना रही हूँ। आप जो है सीख के कब, सीख कबाब के शेप भी बना सकते हैं, आप जो है सर्कल गोल भी बना सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है, लेकिन इस तरीके के और खूबसूरत और मजे के दिखते हैं। देखिए इस तरीके से आपको सारी जो है वो टिकिया जो शेप है बना देना है कबाब के। मैं आपको सारे बना के मिलती हूँ। देखिए मैंने सारी टिकिया बना ली है। अब मैं यहाँ पे तवे पे मैं जो फ्राई पैन के अंदर मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। हमें एकदम डीप फ्राई नहीं करना है, थोड़ा शैलो फ्राई ही करना है। गैस की फ्लेम को जो है मैंने मीडियम पे रखा है। अब देखिए सारे कबाब जो है मैं इसमें ऐड करते जाऊंगी। बहुत संभाल के इसे पलटिएगा क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट सॉफ्ट होते हैं, टूटने का डर होता है, इसलिए बहुत संभाल के इसे टर्न करिएगा और बहुत संभाल के इसे फ्राई करिएगा। देखिए अब मैं आपको टर्न करके दिखाती हूँ। एकदम स्लोली देखिए मैंने टर्न किया है। देखिए कितना खूबसूरत कलरफुल हो गया है ये, बहुत ही अच्छा लगता है, जरूर ट्राई कीजिएगा। देखिए सारे कबाब मैं टर्न करके मिलती हूँ आपसे। देखिए हमारा कबाब जो है वो दोनों दोनों साइड से अच्छे से कुक हो चुका है। अब मैं आपको मिलती हूँ सर्व करने के बाद। देखिए रेडी है हमारे मजेदार hyderabadi mutton kebab, बहुत ही जूसी, बहुत ही सॉफ्ट। जरूर ट्राई कीजिएगा और ट्राई करते वक्त, ट्राई करने के बाद मुझे जरूर कमेंट बॉक्स में बताएगा कि आपको लगा कैसे। अगर आपको मेरे मटन hyderabadi kebab अच्छे लगे हैं तो इसकी रेसिपी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को जरूर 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 सब्सक्राइब कीजिए और आगे बढ़ाइए। तो चलिए चलती हूँ, अल्लाह हाफिज।